हाय फ्रेंड्स, मैं रितु नागपाल। देखिए आज आपके लिए एक और जो है इस तरीके का डिज़ाइन का स्वेटर लाई हूँ आप लोगों के लिए। एक सब्सक्राइबर ने मेरे भेजा था व्हाट्सएप पे कि इस तरीके का डिज़ाइन बताइएगा कैसे आप अपने स्वेटर्स पे डाल सकते हैं। ये आप अपने टीनेजर से लेकर अपने लिए बड़ों के लिए भी बना सकते हैं। इस तरीके का बहुत आसानी से बनता है और बहुत जल्दी बन जाता है। तो देखिए आप देखेंगे इसका डिज़ाइन जो है कितना सुंदर डिज़ाइन है। बाकी आगे मैंने step by step आपको बताया है कि आप इस तरीके का स्वेटर जो है किस तरीके से बना सकते हैं। टोटल स्वेटर बनाया है, इसमें आप देखेंगे ये गला भी काफ़ी डिफरेंट स्टाइल का है, ये देखिए। और देखिए इसका जो बैक है, बाजू भी प्लेन बनाई है मैंने और बैक भी मैंने इस तरीके से बनाया है। ये हार्डली सीधे और उल्टे का है, आप देखेंगे इस तरीके से। तो चलिए फिर देखते हैं कि हम इसे किस तरीके से बनाएंगे।
अब देखिए जो ये स्वेटर बनाने जा रही हूँ, इस ये भी थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का है बेसिकली। आप ये देखेंगे मैंने इसमें भी बेबी वूल यूज़ कर रही हूँ। ये वर्धमान की आती है, आ, जो है आपकी बहुत आ, अच्छी और सॉफ्ट वूल होती है ये। तो इसे मैं बनाने जा रही हूँ। तो यहाँ पे मैं 10 नंबर की सिलाई से यूज़ करूँगी। इसमें मैंने डबल बॉर्डर डालना है। वैसे मेरे चैनल पे डबल बॉर्डर बताया हुआ है किस तरीके से डालते हैं। 100 फंदे डालने हैं। तो देखिए थोड़ा सा इस तरीके से यहाँ पे धागा छोड़ दिया मैंने और यहाँ पे ऐसे किया, ये देखिए ये किया। अब करूँगी किस तरीके से, इस तरीके से मैंने सिर्फ मोड़ा है। एक फंदा यहाँ से लूँगी, देखिए एक, फिर यहाँ से लूँगी दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। अब आपने सारे फंदे ऐसे ही लेने हैं, दस। अब ये देखिए एक सौ जो है छः फंदे मैंने इसमें इस तरीके से डाले हैं। अब करना कैसे है वैसे तो मेरे चैनल पे बता रखा है, फिर भी आपको एक बता देती हूँ। सिर्फ हार्डली चार लाइंस बनाऊंगी इसकी और उसके बाद मैंने इसका जो है डिज़ाइन शुरू कर देना है। अब जब आपने इस तरीके से बना लिया, यहाँ पे लास्ट फंदा आप देखेंगे गांठ है, तो इसे तो मैं जो है सीधा बनाऊंगी इस तरीके से, क्योंकि पहला फंदा ऐसे ही रहेगा। ये बनाया आपने, अब धागा अपनी तरफ करके ये देखेंगे आप इस तरीके से दिख रहा है, तो इसे मैं उतार दूंगी बिना बुने हुए। फिर धागा आगे करूंगी और ये इस तरीके से दिख रहा है तो इसे सीधा बनाऊंगी।
फिर धागा अपनी तरफ करूँगी, ये दिख रहा है, इसे उतार दूंगी, अगेन धागा वापस, इसे सीधा बनाऊंगी। अब ये चार लाइनें मैं ऐसे ही करूँगी, उल्टा फंदा उतारूंगी और जो सीधा फंदा है उसे मैं बनाऊंगी, चारों लाइंस। अब ये देखिए इस तरीके से मैंने कर ली। ये बता दूं आपको मैंने तीन ही लाइन की है, यानी कि जो फंदे डाले उसके समेत तो चार है, अदरवाइज तीन लाइन है। अब करूंगी किस तरीके से ये इसलिए बताने जा रही हूँ आपको, है तो सीधा उल्टा करना, लेकिन क्योंकि ये हमें इस जो है एक सिमेट्री आनी चाहिए सीधे उल्टे की, सेंटर में मुझे दो उल्टे चाहिए, इसलिए वो सिमेट्री लाने के लिए मैं आपको बता रही हूँ कि कैसे करेंगे। अब जो है मेरे पास एक सौ छः फंदे हैं, एक सौ छः फंदों में से मुझे सेंटर में दो उल्टे चाहिए, तो एक सौ छः फंदे में से जो है मैं सेंटर के दो फंदे निकालूंगी तो एक सौ चार फंदे बचेंगे। एक सौ चार का आधा इधर और आधा इधर, तो वो आप क्या हो जाता है fifty two and fifty two। अब 52 फंदों को जो है वो मैं किस तरीके से करूंगी, दो उल्टे दो सीधे, वो आप देख लीजिए। अब देखिए कैलकुलेशन कैसे करेंगे आप। एक सौ छः स्टिचेस है, यहाँ पे दिखा देती हूँ आपको, एक सौ छः स्टिचेस है। एक सौ छः में से हमें सेंटर की दो स्टिचेस उल्टी चाहिए, तो मैं उसको माइनस करूंगी, आपके पास बैठता है एक सौ चार स्टिच। एक सौ चार स्टिच को जो है मैं डिवाइडेड बाय टू करूंगी, तो आपके पास एक साइड बावन आते हैं और दूसरे साइड जो है बावन आते हैं, फिफ्टी टू फिफ्टी टू फंदे आते हैं। अब इनको किस तरीके से मैं देखूंगी कि मेरा सेंटर का दो फंदे उल्टे ही आने चाहिए, तो इस तरीके से देखिए मैं करूंगी, क्योंकि मुझे तीन सीधे और दो उल्टे चाहिए। आप ये देखेंगे ये मैंने लाइन बनाई है, तो आपने करना क्या है, सीधे उसको कैलकुलेट कीजिएगा। ये तीन और दो जो है पाँच होते हैं, तो पाँच फंदे सीधे आपके कहाँ तक 52 में आते हैं और लास्ट में आपके पास कितने फंदे बचते हैं वो आप देख लीजिएगा। तो देखिए इस तरीके से करेंगे। आ, ये जो है आपने ऐसे बनाया, ये तीन सीधे फिर दो उल्टे, तीन सीधे दो उल्टे, तीन सीधे दो उल्टे, इस तरीके से मैं पूरी कैलकुलेशन करूंगी। तो लास्ट में मेरे पास जो है दो फंदे सीधे आएंगे। तो ये थोड़ी सी अगर आप कैलकुलेशन कर लो तो आसान रहता है, ताकि हमें बार बार उधेड़ना नहीं पड़ता है। जनरली मैं डिज़ाइन डालते हुए हमेशा इस तरीके से कैलकुलेट पहले कॉपी पे करती हूँ, उसके बाद मैं डिज़ाइन डालती हूँ, क्योंकि बार बार हम धागे को उधेड़ेंगे प्रॉब्लम आ जाती है। अब देखिए मेरे पास जो है इस तरीके से बनेगा, ये दो सीधे फिर दो उल्टे, तीन सीधे दो उल्टे, इस तरीके का क्रम जो है आएगा। तो चलिए दिखाती हूँ आपको। अब अब जो मैंने इसमें करना है, स्टार्टिंग मेरी, वैसे तो मैंने तीन सीधे और दो उल्टे रखने हैं, लेकिन यहाँ पे एक फंदा ये 52 ही हो रहा है, तो मैं दो सीधे और दो उल्टे रखूंगी, पहला दो सीधे, उसके बाद तीन सीधे रखूंगी। अब देखिए करना क्या है, ये पहला उतारा, दूसरा सीधा, अब यहाँ से दो उल्टे, और तीन सीधे का क्रम जाएगा, एक, दो, तीन। ये देखिए, जो स्टार्टिंग में दो सीधे के है उसे रहने दीजिए, वो तो ऐसे ही है। उसके बाद दो उल्टे तीन सीधे, ये देखिए, दो उल्टे तीन सीधे, दो उल्टे तीन सीधे, ये पूरी लाइन अब आपने ऐसे ही करनी है, दो उल्टे और तीन सीधे की। दो लाइंस, एक तो ये लाइन होगी, एक यहाँ से जो जैसा दिखेगा ये उल्टी लाइन है वो वैसा ही बनाने का, यानी कि उल्टा दिखेगा तो उल्टा बनाएंगे, सीधा दिखेगा तो सीधा। यही दो लाइंस फिलहाल हमें दोहराते हुए जो है जानी है। ये दो लाइंस जो मैंने आपको बताई यही दोहराते हुए जाना है आपने।
आपको बताती हूँ कि हम डिज़ाइन कौन सा डाल रहे हैं। काफ़ी टाइम पहले देखिए ये फ़ोटो भेजी थी किसी ने मेरे को कि इस तरीके का उन्हें अपनी बेटी के लिए जो है बनाना है। तो इस तरीके का डिज़ाइन आपको इसमें बताने जा रही हूँ कि आप इसे किस तरीके से जो है बनाएंगे। अब ये आपको बता दिया मैंने कि कैसे करोगे। ये मैंने कितना बनाया है ये मैं आपको बता दूँ। ये यहाँ से लेकर यहाँ तक छः इंच है जो मैंने अभी बनाया। अब इस छः इंच के बाद में जो सेंटर का मैंने उल्टे दो फंदे रखे हैं, जो मैंने पहले भी आपको बताया, सेंटर के उल्टे दो फंदे जो है वहाँ से पहले मुझे जो है ट्विस्ट करना है और उसके बाद ट्विस्ट करना है। तो वहाँ तक पहले मैं इसे जो जैसा दिख रहा है वैसा ही बनाऊंगी। अब ये देखिए 49 फंदे यहाँ है, 49 यहाँ, और ये जो मुझे बीच में इन 6 और 2 8 फंदों को ट्विस्ट करना है। अब यहाँ से हमारा डिज़ाइन सेंटर का बेसिकली जो है शुरू हो जाएगा। इस पर अब मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए ये डिज़ाइन है, ये हमारा यहाँ सेंटर से शुरू हो रहा है। तो सेंटर में मैंने जो ये फंदे लिए हैं कि यहाँ पे आपने इस साइड 49 है, इस साइड 49 रखनी है, और बीच के जो ये 8 फंदे हैं यहाँ से हमने डिज़ाइन शुरू करना है। अब डिज़ाइन क्या है कि केबल है तो ये हमें ट्विस्ट करके ऊपर ले जानी है। तो उसे क्या करेंगे, देखिए केबल नीडल की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये तीन फंदे तो आप पहले ऐसे उतार लीजिएगा इस तरीके से, केबल नीडल में रखेंगे। अब
ये जो है तीन फंद, ये दो फंदे इधर ले जाने हैं और ये तीन फंदे हमने सीधे यहाँ लाने हैं। तो देखिए ऐसे करूँगी, तीन उतारूँगी, इसमें दो लूँगी, फिर ये तीन लूँगी। अब पहले ये तीन फंदे मैं सीधे बनाऊँगी, एक, दो और ये तीन। फिर ये दो उल्टे बनाऊँगी, जैसे हमारे उल्टे बन रहे थे वैसे ही। और अगेन अब ये केबल नीडल वाले हमने बनाने हैं, तो इन्हें उतार लूँगी इस पे और इन्हें हम बना लेंगे ऐसे, एक, दो, तीन। देखिए यहाँ पे इस तरीके से ट्विस्ट हुआ। अभी फ़िलहाल बाकी फंदे दो उल्टे दो तीन सीधे के क्रम में चलेंगे और उल्टी लाइन भी एग्जैक्टली इसी तरीके से जो जैसा दिखेगा वो जाएगा आपका। अब आप देखिए यहाँ पे आ गई मैं सीधे लाइन करते हुए। ये जो हमने आ, केबल बनाई थी इससे पहले वाले जो दो सीधे हैं वहाँ पे, क्योंकि अब हमें ये ट्विस्ट करके अंदर ले जानी है, जो तीन यहाँ फंदे थे वो हमें बाहर लाने हैं। अब देखिएगा करेंगे कैसे। अब पहले तो ये जो है तीन फंदे उतार के बैक साइड पे रखूँगी मैं इन्हें, ये उतार के बैक साइड पे रख लीजिएगा क्योंकि इन्हें हमें पीछे से ले जाना है। अब ये तीन और इससे ये दो उल्टे और इससे पहले तीन, ये तीन हमने यहाँ लेने हैं और उल्टे भी हमें बैक में लेने हैं। तो इन उल्टों को भी देखिए मैं उतार के पहले ऐसे रखूँगी इस तरीके से बैक में। अब पहले मैं ये तीन फंदे बनाऊंगी सीधे, एक, दो, तीन, और उसके बाद ये जो छह फंदे मैंने उतारे हैं केबल पे, उस पे निडल पे, इन्हें बनाऊंगी। ये वापस लूंगी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे हैं, छः नहीं है सॉरी, ये पांच फंदे। अब तीन सीधे बनाऊंगी, एक, दो, तीन, फिर ये दो उल्टे बनाऊंगी, एक, दो, अगेन यहाँ पे दो उल्टे होंगे, एक, दो। अब देखिए करना क्या है, ये तीन यहाँ ले जाना है और नीचे से, और ये तीन यहाँ लाना है ऊपर से। तो इसके लिए ये तीन तो मैं पहले उतारूंगी बैक साइड पे ऐसे, पहले इसे यहाँ से रखिएगा, फ्रंट में रखिएगा पहले। फ्रंट में रखने के बाद पहले ये दो फंदे मैं उल्टे बनाऊंगी, ये दो फंदे उल्टे, एक और एक दो। अब इसे बैक साइड पे ले जाऊंगी क्योंकि इसे हमें बाद में बनाना है। पहले हमें ये तीन फंदे सीधे बनाने हैं। धागा आगे करके इसे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन। आप केबल नीडल वाले तीन फंदे आप लोगे इस पे और इन्हें भी हमने बनाना है ऐसे। ये देखिए, ये बना लिया, ऐसे आया अभी इस तरीके से। अब जो जैसा दिख रहा है फिलहाल सीधी और उल्टी लाइन वैसे ही बनाएंगे, जो जैसा दिख रहा है। अब देखिए फिर से सीधी लाइन पे आ गई और ये जो तीन फंदे हैं यहाँ तक आई हूँ। अभी देखिए ये तीन फंदे हैं, ये एक उल्टा यहाँ पे निकालेंगे, तो आपने एक उल्टा ऐसे लेना है और इन तीन को इस तरीके से उतारना है और इस एक उल्टे को आपने उल्टा ही बनाना है ऐसे। फिर ये तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन। अब यहाँ पे आपके पास एक उल्टा है ऐसे। फिर ये तीन सीधे बनाऊंगी, एक, दो, तीन बनाए। अब जो यहाँ से दो उल्टे बाहर लाने हैं तो धागा अपनी तरफ करके तीन फंदों के बाद दो उल्टे आपने ऐसे पकड़ने हैं ऐसे। ये तीन फंदे आपने ऐसे लेने हैं और इन दो फंदों को हम बनाएंगे, एक और एक दो। फिर ये तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन। अब सेंटर के दो फंदे उल्टे। अब फिर से जो ये तीन फंदे हैं यहाँ आएंगे, ये दो फंदे यहाँ जाएंगे, तो फ्रंट से तीन फंदे ऐसे पकड़िएगा इस तरीके से और इसको उतार देंगे। फिर ये दो फंदे लेंगे, इसे लेंगे और इसे आप पहले बना लेंगे। ये देखिए, एक, दो, तीन। फिर ये दो फंदे उल्टे, देखिए। फिर ये जो तीन फंदे हैं ये हमें सीधे बनाने हैं, एक, दो, तीन। अगेन एक फंदा उल्टा। अब एक फंदा यहाँ करना है, ये तीन इधर करने हैं। तो फ्रंट में से आपने ऐसे पकड़ना है और इस तरीके से। अब ये तीन सीधे बनेंगे और ये उल्टा, एक, दो, तीन। बाकी जो जैसे होगा, तीन सीधे दो उल्टे का क्रम जो भी बनाया होगा, जो जैसा दिखेगा, ये अब लाइन पूरी वैसी करनी है और उल्टी लाइन भी जो जैसा दिखेगा वैसा आप करेंगे। अब देखिए फिर से सीधी लाइन करके यहाँ पे आई हूँ। ये जो केबल से पहले के तीन फंदे हैं, अब ये तीन तो सीधे बनाएंगे। अब ये उल्टा फंदा एक अंदर डालना है और तीन फंदे बाहर लाने हैं। तो आप इस तरीके से फ्रंट से इनको ऐसे लेंगे, उल्टे फंदे को लेंगे और अंदर करेंगे और इन्हें आपने ऐसे बनाना है इस तरीके से। और फिर एक, दो, तीन फंदे उल्टे। अब अगेन एक फंदा उल्टा यहाँ से भी आपने यहाँ लाना है बैक साइड से। तो पीछे से पकड़ के ये तीन फंदे आपने ऐसे उतारने हैं, ये इसे उल्टा बनाना है और ये फंदे सीधे, एक, दो, तीन। फिर ये उल्टा उधर ले जाना है और ये तीन जो है आगे लाने हैं। तो उल्टे फंदे को आप उतार के रख लीजिए चाहे केबल नीडल पे। ये तीन फंदे बनाएंगे सीधे, एक, दो, तीन। अब ये फंदा आपने उल्टा लेना है और इसे उल्टा बनाना है, एक, दो, तीन। ये देखिए फिर ये उल्टा अंदर लाना है। तो बैक साइड से लीजिएगा ऐसे, ये तीन फंदे उतार के वापस लीजिए। अब ये उल्टा फंदा ऐसे लेकर इसे उल्टा बनाएंगे, फिर ये तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। ये देखिए ऐसे आया। अब ये भी जो जैसा दिख रहा है बाकी फंदे वैसे ही बनाएंगे। ये देखिएगा ऐसे उल्टी लाइन भी जो जैसा दिख रहा है वैसे बनाएंगे।
अब देखिए करते हुए फिर से सीधी लाइन पे आ गई हूँ। अभी यहाँ पे है जहाँ पे हमने अब ये ट्विस्ट करना है। अब ये जो छः फंदे सीधे दिख रहे हैं इसमें से तीन फंदे ऊपर जाएंगे, तो बैक साइड से तीन फंदे लीजिएगा ऐसे, और इसे ऐसे लेंगे आप इस तरीके से। अब छः फंदों को आपने बना लेना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, ये देखिए। फिर ये चार फंदे उल्टे हैं, एक, दो, तीन, चार। अगेन ये जो दिख रहा है ये वाले ऊपर जाएगा और ये नीचे आएगा, तो बैक साइड से तीन फंदे पकड़ूंगी, ऐसे ऐसे उतारा, इसे लिया, इन्हें भी ट्विस्ट कर दिया इस तरीके से, अब बना दिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये देखिए। फिर ये चार फंदे, एक, दो, तीन, चार उल्टे। अगेन ट्विस्ट करना है, ये छः जो है इसमें से ये तीन फंदे ऊपर जाएंगे, तो बैक से आपने तीन फंदे ऐसे पकड़ने हैं, इस तरीके से लेना है ये। फिर इसे लिया और इन छः फंदों को आपने बना दिया। अब देखिए ये थोड़ा सा दिखा देती हूँ यहाँ पे, बाकी तो जो जैसा बन रहा है उल्टी और सीधी लाइन तो वैसे ही करनी है। देखिएगा ये ऐसे चढ़ता हुआ जा रहा है, ये देखेंगे आप इस तरीके से जाएगा। अब जो जैसा दिख रहा है सीधी लाइन और उल्टी लाइन बनाने के बाद फिर से सीधी लाइन में बनाती हूँ, बताती हूँ कि किस तरीके से हमने इसे जो है करना है। अब उल्टे फंदे अंदर जाएंगे और ये इधर जाएंगे, अब देखिएगा कैसे करना है। अब देखिए इतना करके वापस मैं यहाँ पे आई हूँ। अब हमें करना तो देखिए इतने ही ये है, ये जो है एक दो तीन चार पाँच छः, ये जो छः लाइन सेंटर की है इन्हीं में हमें इसे इस तरीके से जो है आप ये देखेंगे क्रिस क्रॉस करना है। तो अब देखिए आगे कैसे करूँगी। अब मैं यहाँ पे आई हूँ इस तरीके से, अगला जो है वो ये तीन फंदे तो उल्टे बनेंगे। अब यहाँ से यहाँ से ये तीन फंदे पहले सीधे, एक दो तीन, ये देखिए ये बनाए। अब ये तीन सीधे बनाने के बाद जो ये है इनमें से एक उल्टा इधर लाना है और तीन इधर लाने हैं, तो एक उल्टे को मैं ऐसे पकड़ूंगी देखिएगा, फिर ये तीन ऐसे लेंगे, एक उल्टा ऐसे किया, धागा अपनी तरफ, इसे आपने उल्टा बनाया, फिर तीन सीधे, अब धागा अपनी तरफ दो उल्टे बनेंगे, फिर धागा आगे। अब जो ये तीन और तीन छः है, इसमें से ये उल्टा फंदा अंदर जाएगा और ये तीन फंदे बाहर आएंगे। तो फ्रंट से आपने ये तीन फंदे ऐसे लेने हैं इस तरीके से और इसे लेना है, फिर वापस लेके इन तीन फंदों को हमें सीधा बनाना है। एक, दो, तीन। अब ये एक फंदा उल्टा, फिर ये तीन के बाद जो उल्टा फंदा है इसे अंदर लेना है। तो बैक साइड से इस उल्टे फंदे को आप पकड़ोगे और ऐसे ये उतारा और इसे पहले उल्टा बनाया। अब तीन फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे। अब फिर से ये एक फंदा उल्टा इस तीन फंदे के बाद जाएगा। तो फ्रंट साइड से आपने ये तीन फंदे ऐसे पकड़ने हैं, फिर उतार देना है उल्टा फंदा, पीछे से लेंगे इसे, फिर वापस चढ़ाएंगे। अब ये तीन फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, अब तीन फंदे सीधे और ये तीन फंदे जो है हमारे उल्टे। बाकी तो जो जैसा दिख रहा है वो करेंगे, उल्टी लाइन भी जो जैसा दिख रहा है, जैसा बना रहे थे उसी तरीके से बनता हुआ आएगा। फिर अगेन हम सीधी लाइन पे यहाँ पहुँचेंगे, फिर बताती हूँ डिज़ाइन को हम कैसे करेंगे। अब देखिए फिर से उल्टी और सीधी लाइन करने के बाद यहाँ पे आए हैं। अगेन वही ये तीन फंदे तो उल्टे बनाऊंगी ऐसे, एक, दो, तीन, फिर तीन फंदे सीधे, ये एक फंदा उल्टा। अब जो ये दो उल्टे बचे हैं इसमें से एक इधर जाएगा और एक इधर इस साइड जाएगा। तो उसके लिए वही बैक साइड से ये चौथा वाला फंदा पकड़ना है, ये ऐसे उतारने हैं इस तरीके से और इसे आपने उल्टा बनाना है। अब ये तीन सीधे बनेंगे। अब ये उल्टा इन तीन के बाद जाएगा, तो अपने फ्रंट साइड से ये तीन इस तरीके से पकड़ने हैं, ऐसे उतार दीजिएगा। बैक साइड से इस एक फंदे को लेंगे, फिर चढ़ाएंगे इन्हें और बनाएंगे एक, दो, तीन। अब ये फंदा उल्टा बनेगा, एक, दो, तीन। फिर यहाँ से जो दो उल्टे हैं, एक इधर जाएगा एक इधर आएगा। तो बैक साइड से चौथा फंदा ये उल्टा वाला पकड़ लीजिएगा, आपने ऐसे करना है। उसके बाद ये लीजिए, इसे उल्टा बनाना है। अब तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। अब ये एक उल्टा यहाँ जाएगा, ये तीन इधर आएंगे। तो फ्रंट से इन तीन को आपने ऐसे पकड़ना है, ये उतार दीजिए। अब ये लीजिए, फिर ये तीन ऐसे और इन्हें सीधा बनाइए, एक, दो, तीन। अब उल्टा, एक, दो, ये देखिए। अब जो जैसा दिख रहा है वही जाएगा। उल्टी लाइन में भी वैसे ही जैसे अभी तक बनाते आए हैं, जो जैसा दिख रहा है वैसे ही बनेगा उल्टी लाइन भी। और फिर नेक्स्ट सीधी लाइन में बताती हूँ कि अगले स्टेप हमारा क्या होगा। ये देखेंगे आप, इस तरीके से बना है। अभी देखिए ऐसे बन रहा है। तो चलिए पहले सीधी और उल्टी लाइन कर लेते हैं, फिर नेक्स्ट स्टेप बताती हूँ आपको, नेक्स्ट लाइन। अब देखिए फिर से आ गए सीधी लाइन पे। अब इस लाइन में क्या करना है आपने, ये तीन फंदे तो ऐसे ही उल्टे बनाएंगे, एक, दो, ये तीन फंदे तो उल्टे बनेंगे, धागा आगे करके ये सीधा बनेगा, एक, दो, तीन, फिर ये दो उल्टे बनेंगे। अब देखिए करना क्या है। अब जो ये है ये हमें नीचे लेना है और इसे ऊपर लेना है, यानी कि हमें यहाँ ट्विस्ट करना है। धागा आगे, ये तीन और तीन छः फंदे जो है इसमें से ये तीन फंदे ऐसे पकड़ूंगी, ये उतारूंगी, इस तरीके से लेंगे, फिर इस पे लेंगी और इन्हें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये देखिए ऐसे हो गया। अब ये फंदे चार उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा आगे, फिर से ये छह फंदे हैं, ये ऊपर और ये नीचे, तो बैक साइड से, फ्रंट से पीछे के तीन फंदे ऐसे लेंगे इस तरीके से, ये अब ये लिया और इन्हें बना दिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, फिर दो फंदे उल्टे, ये तीन फंदे सीधे। अब जो जैसा दिख रहा है वैसा ही, और उल्टी लाइन भी वैसे ही। देखिए अभी ऐसे आ रहा है। अब जो जैसा दिख रहा है वैसा और उल्टी लाइन भी जैसे अभी तक बनाते आ रहे हैं वही बनाएंगे।
देखिए फिर से कर उल्टी लाइन करने के बाद ये आई हूँ मैं सीधी लाइन पे। तो यहीं पे ये जो बताया है यहीं डिज़ाइन पे पहुँची हूँ। अब देखिए करना क्या है, ये तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद आपने ये तीन तो सीधे बनाने हैं। अब ये जो दो उल्टे हैं ये इन तीन के अंदर जाएंगे और ये तीन बाहर आएंगे। तो हमें राइट साइड फ्रंट से इन तीन को ऐसे पकड़ना है इस तरीके से और ऐसे उतारना है और इन दोनों को हमने इस तरीके से लेना है। फिर ये तीन, अब इन तीन को आपने नॉर्मल जैसे बनाते हैं सीधा बनाना है। फिर ये दो फंदे बनेंगे। अब ये जो तीन है इसके बाद के जो दो है वो अंदर लाने हैं। तो बैक साइड से आपने दो फंदे ऐसे लेने हैं और इस तरीके से फिर ये तीन लेंगे और ये दो उल्टे बनाएंगे। अब ये तीन सीधे बनाएंगे। देखिए ऐसे आया अभी। अब फिर ये जो दो उल्टे हैं ये इन तीन के बाद आएंगे और तीन पहले आएंगे। तो फ्रंट से हम ये तीन पकड़ेंगे इस तरीके से, एक दो और तीन। ये उतार दिया आपने, ये दो उल्टे लिए ऐसे, एक दो तीन। अब ये बनाए एक दो तीन, फिर दो उल्टे। अब ये जो दो उल्टे हैं ये अंदर आएंगे और जो तीन है वहां जाएंगे। तो आप बैक साइड से इन दो उल्टों को ऐसे पकड़िएगा, उतारिएंगे ये तीन ऐसे। अब इन दो को आप उल्टे ऐसे लेंगे और दो उल्टे बना देंगे, एक और एक दो। फिर ये छह सीधे बनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। फिर तीन उल्टे हैं और उसके बाद जो जैसा दिख रहा है वैसा ही बनाएंगे। देखेंगे अभी इस तरीके से आया है आपका, ये देखिए। अब वही पहले उल्टी लाइन बनाऊंगी, फिर सीधी बनाऊं, पहले सीधी ये पूरी करूंगी, फिर उल्टी लाइन बनाऊंगी जो जैसा दिख रहा है। फिर यहाँ पे आपको बताती हूँ नेक्स्ट उसमें कि कैसे आगे अगली लाइन में क्या करना है आपने। अब देखिए फिर से आ गए हम सीधी लाइन पे। ये अब करना क्या है, जो ये छः दिख रहे हैं आपको, इनमें से ये तीन ऊपर आएंगे, ये तीन नीचे जाएंगे, केबल ट्विस्ट होगी। तो बैक साइड से तीन पकड़ लीजिएगा और ऐसे फिर ये लिया, अब इसे लिया और अब इन छः को आपने सीधा बनाना है, एक दो तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर ये चार तो उल्टे जाएंगे। अब अगेन यहाँ पे हमें ट्विस्ट करना है, तो ये ऊपर और ये नीचे लेना है। तो बैक साइड से ये तीन फंदों को आपने ऐसे करना है, देखिए उतार दीजिएगा, फ्रंट से ये तीन लीजिएगा। अब छः को आपने नॉर्मल सीधा बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर चार फंदे उल्टे। अब अगेन यहाँ पे ट्विस्ट है, ये ऊपर और ये नीचे, तो बैक साइड से इन तीन को पकड़ेंगे ऐसे, फिर ये लीजिएगा ऐसे। अब लेकर छः को आपने नॉर्मल सीधा बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये देखिए। अब ये एक, दो, तीन उल्टे। अब बाकी जो जैसा दिख रहा है वैसे जाएगा, उल्टी लाइन भी वैसे जाएगी। देखिएगा अभी इस तरीके से बनाइए। अब जो जैसा जाएगा और उल्टी लाइन भी जैसे दिखेगी। फिर अगेन यहाँ पे आके बताती हूँ अगली लाइन में आपने क्या करना है। अब देखिए फिर से आ गई मैं सीधी लाइन पे। अब करना क्या है देखिएगा, ये जो तीन फंदे उल्टे थे इसमें से अब मैं दो फंदे उल्टे बनाऊंगी। धागा आगे करके ये जो तीन है यहाँ जाएगा, एक उल्टा अंदर जाएगा। तो आपने फ्रंट से इन तीन को ऐसे पकड़ना है, इस तरीके से ऐसे उतार देंगे, उल्टा बैक से लेंगे। अब इन्हें ऐसे, अब इन्हें हम सीधा बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर एक उल्टा। अब ये एक उल्टा अंदर आएगा यहाँ, तो बैक से उल्टा पकड़ लीजिएगा और ये तीन ऐसे उतार के इन्हें लेंगे। अब ये पहले उल्टा बनाएंगे और फिर ये तीन सीधा, एक, दो, तीन, ये देखिए। फिर दो फंदे उल्टे। अब एक उल्टा यहाँ जाएगा, ये तीन इधर आएंगे, तो फ्रंट से आपने तीन को ऐसे पकड़ना है, ये लेंगे बैक से तीन को लेकर इनको आपने सीधा बनाना है, एक, दो, तीन, फिर इसे उल्टा बनाना है एंड अगेन यहाँ से एक उल्टा अंदर लेना है। तो हम बैक साइड से चौथा फंदा ऐसे पकड़ के उतारेंगे और इन्हें ऐसे लेंगे, इसे उल्टा बनाया। अब ये तीन फंदे सीधे, फिर दो उल्टे। अब ये एक उल्टा यहाँ जाएगा और तीन इधर आएंगे, तो फ्रंट से आप तीन को ऐसे पकड़िएगा, उतार के इस उल्टे को ऐसे लीजिएगा। अब ये लेंगे और इन तीनों को हमने बनाना है, एक, दो, तीन, फिर एक उल्टा। अब एक उल्टा यहाँ से अंदर लेंगे, ये ये तीन उतारा, फिर इसे लिया, उल्टा बनाया। अब तीन सीधा और ये जो दो है उल्टे, बाकी जो जैसा दिख रहा है वैसे ही बनेगा और उल्टी लाइन भी वैसे ही है। देखिए ये आया अभी ऐसे। अब जो जैसा दिखेगा फिर उल्टी लाइन करने के बाद फिर से अगली लाइन में बताती हूँ कि आपको कैसे इसे बनाना है। अब देखिए फिर से हम आ गए सीधी लाइन पे। अब दो फंदे तो उल्टे ही बनेंगे, ये ये तीन सीधे, एक, दो, तीन। अब ये दो फंदे सीधे आ, उल्टे बनेंगे। अब एक फंदा यहाँ से फिर से आएगा ऐसे, ये, और आपने इसे सीधा लिए, ये बैक से लिया और इसे उल्टा बनाया। फिर ये तीन सीधे बनाए, एक, दो, तीन। अगेन ये उल्टा यहाँ जाएगा, ये तीन आगे आएंगे, तो फ्रंट से हमने ये तीन जो है ऐसे पकड़ने हैं और ये उल्टा ऐसे जाएगा। अब सीधा बनाइएगा इनको तीनों को, एक, दो, तीन, फिर एक, दो, तीन उल्टे। अब एक उल्टा वापस यहाँ आएगा तो बैक से लीजिएगा, इसे उतारना है, इस पे लेंगे और उल्टा बनाएंगे, फिर एक, दो, तीन सीधे। अब ये एक उल्टा यहाँ जाएगा और तीन आगे आएंगे, तो फ्रंट से तीनों को आपने ऐसे लेना है और इसको उतार के बैक से उल्टा लेना है। अब इन्हें बनाना है, एक, दो, तीन, फिर ये एक, दो, तीन फंदे उल्टे, तीन सीधे। अब जो जैसा दिखेगा वैसा, और उल्टी लाइन करने के बाद फिर से सीधी लाइन पे बताती हूँ क्या करेंगे। अभी देखिए ऐसे आया।